आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे आईआरएफसी स्टॉक के बारे में। इसके स्टेक जो गवर्नमेंट के है उसको डाइल्यूट कर रही है ओएफएस के थ्रू, और जो कि एक बैड न्यूज है, और इस बैड न्यूज के रिएक्शन में ही स्टॉक 5% की गिरावट दिखी। और हमने कहा कि जो short to medium term trader हैं उनको इस समय प्रॉफिट बुक करना चाहिए, क्योंकि यहां से एक करेक्शन ड्यू है और वो करेक्शन इस स्टॉक में आपको within three to five seven days के ड्यूरेशन में ही दिख सकता है। तो इस समय थोड़ा इस स्टॉक में आपको कॉशन बरतना चाहिए। आगे के न्यूज़ ट्रेंड को समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम बिल्कुल फ्री है, उसको ज्वाइन कर लें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लें अगर आपको active trading community learning group में जुड़ना है। सभी तरफ देखेंगे तो गवर्नमेंट के स्टेक के डाइल्यूट को लेकर के ही न्यूज़ ट्रेंड हो रही है। Government plans to sell IRFC share through offer for sale, और यही न्यूज़ सभी जगह देखेंगे ट्रेड होते दिख रहा है। इसके अलावा जो डिलीवरी है वो नॉमिनल दिख रही है और टेक्निकल ट्रेंड एक नेगेटिव ट्रेंड हो चुका है। और जब ईयरली रिटर्न 120% के ऊपर का हो और शॉर्ट टर्म में ऐसे न्यूज़ आए, टेक्निकली वीकनेस दिखे तो कॉशन बढ़ते हैं। मेरा एक्सपेक्टेशन है कि इस जोन में एक बार प्रॉफिट चाहे तो आप बुक कर सकते हैं और 38-40 के लेवल का वेट करें, जो कि एक बेस्ट बाइंग जोन हो सकता है। और अगर आपके होरिजन ही more than 3 to 5 year हैं तो पोजीशन बनाए रखें, there is no any problem in that. But if you are holding for short term trading purpose then you should definitely book some profit. Partially profit चाहे तो कर लें 70%, अगेन यहाँ एवरेज आउट करने के लिए, या चाहे तो फुल क्वांटिटी भी आप एग्जिट कर सकते हैं। Thank you.